अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को NOWLEDGE4INDIAN।
तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे विटामिन बी वन के बारे में। इसको जो है Thiamine भी बोलते हैं और Benfotiamine भी बोलते हैं। तो इसके कॉज, सिम्टम्स, इसकी कमी से क्या-क्या हो सकता है और इसकी कमी को कैसे पूरा कर सकते हैं, इसके क्या मेडिसिन, डोसेज, साइड इफेक्ट, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए इधर जो है सबसे पहले तो बता दूं कि जो विटामिन बी वन है उसको Thiamine बोलते हैं और Benfotiamine को भी विटामिन बी वन बोलते हैं। अब इधर जो Benfotiamine है ना, ये Thiamine से ही बनाया जाता है, इसलिए इसको विटामिन बी वन बोलते हैं। अब जो Benfotiamine है ना, ये जो है एक लैब में तैयार किया जाता है, मतलब हमको वैसे नेचुरली नहीं मिलता है। और बहुत सारे प्लांट्स ऐसे होते हैं जैसे कि आपकी लहसुन हो गई, आपकी प्याज हो गई, उनसे जो है Benfotiamine बनाया जाता है। और Benfotiamine के, अ, जो है फ़ायदे ज़्यादा हैं अगर हम Thiamine से कंपेयर करें तो, हालांकि दोनों ही विटामिन बी वन है। अब देखिए इधर जो Thiamine है ना, वो एक वाटर सॉल्युबल जो है विटामिन है, और वहीं जो Benfotiamine है जो कि हम, अ, उसको बनाते हैं वो हो जाता है फैट सॉल्युबल विटामिन। तो अब देखिए फ़ायदे दोनों के एक ही हैं, लेकिन इधर जो है Benfotiamine जो है अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाता है, जिससे कि आपको अच्छे फ़ायदे मिलते हैं अगर हम कंपेयर करें Thiamine से तो। इसके अलावा देखिए ये जो विटामिन बी वन है ना, ये एक एसेंशियल विटामिन है, मतलब इसको बॉडी खुद प्रोड्यूस नहीं करती है, इसको हमको जो है खाने से ही लेना होता है। और ख़ास तौर से जो है Benfotiamine तो जो है एक मेडिसिन टैबलेट कैप्सूल जो आती है उनसे ही मिलता है। अब देखिए इधर जो है आपको इस विटामिन Thiamine की या विटामिन बी वन की कमी हो जाती है तो इससे जो बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। जैसे कि आपने नाम सुना होगा Beri Beri, तो Beri Beri एक विटामिन बी वन की कमी से होता है, जो कि बच्चों में भी हो जाता है और बड़ों में भी हो जाता है। अब बच्चों में जनरली जो है एक से चार महीने के जो बच्चे होते हैं उनमें हो सकता है, अगर मदर को, जो मदर अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं उनको Thiamine जो है उसका स-, अच्छा सप्लीमेंट नहीं मिल रहा है या उनको कमी है, तो उस कारण जो है Beri Beri हो सकती है। और ये किसी भी एज में हो सकती है, चाहे बड़ा हो चाहे बच्चा हो। अब इधर जो है ये जेनेटिक का, जेनेटिक के कारण भी होता है, जैसे कि भाई आपके खानदान में किसी को विटामिन बी वन की कमी है तो हो सकता है कि जो आने वाली पीढ़ी है, जो बच्चा है, उसको भी कमी हो सकती है। तो इधर थोड़ा सा आपको ध्यान इस चीज़ का रखना होगा। अब हम बात करें विटामिन, अ, बी वन की कमी से क्या-क्या हो सकता है और क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं। जैसे कि देखिए जो विटामिन बी वन है ना, ये जो है कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म के लिए काफ़ी अच्छा है। ये जनरली करता क्या है कि जो कार्बोहाइड्रेट आप जो भी डाइट से लेते हैं उसको जो है कन्वर्ट करता है एनर्जी में, जिससे कि आप एक एनर्जेटिक फील करते हो। अब इसके अलावा ये आपके नसों के लिए काफ़ी अच्छा है, आपके नसों को हेल्दी रखता है। अब सबसे बड़ा फ़ायदा इसका ये है डायबिटीज़ के लिए, डायबिटिक वालों के लिए, जिनको जो है शुगर की बीमारी है उनके लिए, क्योंकि जो शुगर के मरीज़ होते हैं उनको जो है इस प्रकार से प्रॉब्लम होती है, उनकी नसें कमज़ोर हो जाती हैं, उनकी नसें कमज़ोर होने लगती हैं, उनके हाथों में पैरों में टिंगलिंग नमनेस जैसा होने लगता है, झुनझुनी जैसा आता है, चींटियाँ चल रही हैं, सुई चुभा रहा है कोई, इस प्रकार से प्रॉब्लम होती है।
तो डायबिटीज़ वालों को आपने देखा होगा ज़्यादातर जो है विटामिन बी वन डॉक्टर देते हैं। इसके अलावा जो लोग अल्कोहल लेते हैं तो अल्कोहल भी जो ज़्यादा लेते हैं उनकी नसें भी या नर्व डैमेज होने लगती हैं। तो डायबिटीज़ वालों के लिए और जो अल्कोहल बहुत लेते हैं तो उनको स्पेशली एडवाइस किया जाता है कि विटामिन बी वन आपको लेना है। अब भाई जो अल्कोहल लेते हैं तो इधर मैं सलाह दूँगा कि उनको अल्कोहल छोड़ना पड़ेगा। अल्कोहल छोड़ दें तो बहुत अच्छी बात है। अब जिनको डायबिटीज़ हो गई है तो वो कुछ नहीं कर सकते, बस इतना ही कर सकते हैं कि अपनी जो डायबिटीज़ है, जो शुगर है, उसको कंट्रोल रखें। तो सबसे ज़्यादा जो है ये फ़ायदा करती है डायबिटीज़ वालों के लिए और अल्कोहल वालों के लिए। इसके अलावा जिनको डायबिटीज़ हो जाए तो उनको रेटिनोपैथी भी हो जाती है, उनकी जो है आइज़ विज़न भी कम होने लगता है समय से पहले, तो उसमें भी विटामिन बी वन उनको फ़ायदा करता है। इसके अलावा देखिए जो अल्जाइमर डिजीज़ होती हैं, अल्जाइमर डिजीज़ या डिमेंशिया जिनको जो है भूलने की बीमारी होती है, तो कहीं ना कहीं जो विटामिन बी वन है, जो Thiamine है, उसकी कमी भी देखी गई है, तो उनको भी जो है विटामिन बी वन लेने की सलाह दी जाती है डॉक्टर द्वारा। इसके अलावा ये जो है आपके सेल्स को डैमेज होने से बचाता है विटामिन बी वन। इसके अलावा फ्री रेडिकल डैमेज से बचाता है। इसके अलावा आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो उसमें भी जो है ये फ़ायदा करता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आप स्ट्रेस लेंगे तो काफ़ी दिक्कत होगी उसमें। इसके अलावा देखिए ये जो है आपकी जो है आर्टरीज़ होती हैं, आर्टरीज़ को फ्लेक्सिबल करता है, जिससे कि आपको अच्छा फ़ायदा मिलता है और मतलब आपके हार्ट के लिए अच्छा है। अगर आर्टरीज़ फ्लेक्सिबल नहीं रहेंगी तो वो आपके लिए कहीं ना कहीं हार्ट के लिए बेकार हो सकता है। तो आर्टरीज़ के लिए अच्छा है, आपके हार्ट के हेल्थ के लिए अच्छा है, आपके ब्लड वेजल्स के लिए अच्छा है। और इसके अलावा देखिए ये जो है अर्थराइटिस वालों के लिए भी अच्छा है। अर्थराइटिस के अलावा नर्वस सिस्टम के लिए अच्छा है, ब्रेन के फंक्शन के लिए अच्छा है। इसके अलावा जो है पैरालिसिस जिनको हो जाता है उनको भी जो है विटामिन बी वन जो है दिया जाता है। जिनको लकवा हो जाता है या पहले कभी लकवा हुआ था तो उनको विटामिन बी वन जो है रिकमेंड करते हैं। इसके अलावा आपके मसल्स को भी स्ट्रॉन्ग करने में मदद करता है विटामिन बी वन। इसके अलावा जो है मेंटल कन्फ्यूज़न, आपने देखा होगा कई बार आ, कई लोगों को कन्फ्यूज़ होते हुए देखा होगा, काफ़ी मेंटल जो है कन्फ्यूज़न हो जाती है उनको। इसके अलावा उनको बोलने में दिक्कत होती है, तो कहीं ना कहीं विटामिन बी वन की कमी है, तो उस कारण जो है उनकी ज़बान लड़खड़ा जाती है, बोलने में दिक्कत हो, होती है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, तो उनको भी कहीं ना कहीं विटामिन बी वन की कमी हो सकती है। तो ये सारी कंडीशन है जिसके बारे में मैंने बता दिया है। इन इन कंडीशन में विटामिन बी वन को लिया जाता है या फिर कमी होती है तब ऐसी प्रॉब्लम होती है। तो देखिए इधर हम बात करें डेली रिक्वायरमेंट के बारे में, विटामिन जो बी वन है उसकी डेली रिक्वायरमेंट कितनी होती है। तो देखिए एक एडल्ट पर्सन के बारे में मैं बात करूं तो करीब जो है one point two M G जो है इसकी डेली की रिक्वायरमेंट होती है Thiamine की। और वहीं जो है जैसे कि प्रेगनें प्रेगनेंसी में जो है इसकी जो है रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है। जो प्रेगनेंसी है, जो लैक्टेशन वगैरह कराती हैं, वो 1.4 उनको लेना होता है फीमेल लोगों को। अब ये था Thiamine, लेकिन अब Benfotiamine के बारे में बात करें, इसकी डेली रिक्वायरमेंट क्या है, तो देखिए जो Benfotiamine होता है, जैसे कि मैंने बताया कि उसको एक तैयार किया जाता है। अब भाई अगर आपको विटामिन बी वन की कमी हो गई है या फिर आप को जो है डायबिटीज़ है, या जो है आप अल्कोहल ज़्यादा लेते हैं तो उस कंडीशन में फिर आपको बेनफोटाइमिन दिया जाता है, जिससे कि आपको अच्छा फ़ायदा मिले और ये डिपेंड करेगी आपकी प्रॉब्लम पर। तो 600 सौ तक जो है विटामिन जो है बी वन या बेनफोटाइमिन हम बोल सकते हैं, बेनफोटाइमिन फॉर्म में जो है इसकी टैबलेट या कैप्सूल डॉक्टर द्वारा दी जाती है, वो कंडीशन देखेंगे। अगर आपकी कंडीशन में ज़्यादा प्रॉब्लम है तो 600 सौ तक 600 सौ तक एक दिन में ले सकते हैं हम, और ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो 100 से 150 एम भी चल जाता है। तो इधर अगर आपको भाई कमी हो गई है तो कमी को पूरा करने के लिए फिर बेनफोटाइमिन ज़्यादा बेहतर है अगर हम Thiamine से कंपेयर करें तो, क्योंकि इसका जैसे कि मैंने शुरू में ही स्टार्टिंग बता दिया, बेनफोटाइमिन जो है अच्छा अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब होता है और एक फैट सॉल्युबल विटामिन हो जाता है ये। अब जब फैट सॉल्युबल विटामिन होगा तो इसका फ़ायदा एक और मिलता है कि ये कई दिनों तक जो है हमारे लीवर में स्टोर भी रहता है। लेकिन जो Thiamine है, केवल जो Thiamine है वो वाटर सॉल्युबल विटामिन है, तो वो जल्दी जल्दी एब्जॉर्ब होता है और जल्दी भी निकल जाता है। तो फ़ायदे हालांकि दोनों के एक जैसे ही हैं। तो इधर आपको जो है काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा Thiamine के बारे में, विटामिन, विटामिन बी वन के बारे में या बेनफोटाइमिन के बारे में। अब इधर बात करें नेचुरली जो है विटामिन बी वन कैसे लें, तो देखिए आपको विटामिन बी वन Thiamine तो नेचुरली बहुत सारे ऐसे सोर्स से मिल, उधर से आपको मिल जाएगा, लेकिन बेनफोटाइमिन के आपको रूप में, मतलब बेनफोटाइमिन के उसमें लेना है तो उसके लिए तो आपको जो है कैप्सूल मेडिसिन ही लेना पड़ती है। लेकिन अगर आपको जैसे कि Thiamine की कमी नहीं होगी तो बेनफोटाइमिन भी लेने की ज़रूरत ही नहीं है। अब इधर जो है Thiamine आप पूरा कर सकते हैं, जैसे कि फ़िश में, पोर्क में काफ़ी जो है विटामिन बी वन पाया जाता है। इसके अलावा जो है जो बीन्स होती हैं, जो फलियाँ होती हैं, उनमें विटामिन जो है आपका बी वन अच्छी खासी मात्रा में होता है। अब इसके अलावा देखिए जैसे कि बादाम हो गया, पिस्ता हो गया, अंजीर हो गया, इसके अलावा कीवी हो गया, छुआरा, काजू, मूंगफली, सतावर, संतरा, इसके अलावा योगर्ट, केला, सोयाबीन, तो इन सब में भी विटामिन बी वन होता है। तो ये आप अगर अपनी डेली लाइफ में शामिल करेंगे तो आपको कोई भी मेडिसिन कैप्सूल लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब भाई ये तो ठीक है, अब इधर मैं कुछ एडवाइस दूंगा जो कि आपको फॉलो करना है, जैसे कि आपको alcohol, smoking, junk food, fast food, मीठा, ये सब ना खाएं, ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है और कहीं ना कहीं विटामिन बी वन की इनसे डेफिशिएंसी हो सकती है। अब आप एक हेल्दी डाइट लें, एक हेल्दी लाइफ स्टाइल रखें, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है, वज़न को कम करना है और एक्सरसाइज करते रहना है, इससे आपको अच्छा फ़ायदा मिलता है। तो इधर जो है आपको पूरा मैंने शॉर्ट में बताने की कोशिश करी है विटामिन बी वन या फिर Thiamine बोल सकते हैं या फिर इसको बेनफोटाइमिन भी बोल सकते हैं। लेकिन अभी भी कुछ कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट द्वारा पूछ सकते हैं, क्योंकि आप थोड़ा सा Thiamine और बेनफोटाइमिन में जो है कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन इधर दोनों ही सेम है। जैसे कि मैंने बताया थोड़ा सा जो है इधर बेहतर है बेनफोटाइमिन, जो कि एक जो है तैयार किया जाता है क्योंकि इसका एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है। तो इस टाइप से अगर आपको वीडियो और भी देखना है तो आगे मैं बनाते रहूँगा। तो इधर मेरा वीडियो ख़त्म होता है और इस टाइप से अगर आपको और नॉलेज चाहिए और वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge4indian।